तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप IGNOU से BAM Bachelor of Arts Program करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, यानी कि इस प्रोग्राम में आप Admission कैसे ले सकते हैं, Admission का क्या प्रोसीजर है, Admission में क्या-क्या ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स लगते हैं और Admission लेने के लिए आपके पास क्या ज़रूरी योग्यता रहना चाहिए, Admission Fees कितना लगता है और अगर आप इस प्रोग्राम में Admission लेते हैं तो आपको क्या-क्या सब्जेक्ट दिया जाता है, सब्जेक्ट आपको किस तरीके से एडमिशन पोर्टल पर सेलेक्ट करना होता है और सबसे इंपॉर्टेंट Admission लेने के बाद आपका जो एग्जाम है वो कब होगा। तो इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। Admission लेने के लिए सबसे पहले आपको इस वाले पेज पर आ जाना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहाँ पर आने के बाद आपको Admission से रिलेटेड सभी जानकारी हिंदी में देखने को मिल जाएगा, इसको आप पढ़ सकते हैं। ये जो आपका प्रोग्राम है जिसका नाम है BAM Bachelor of Arts, ये प्रोग्राम आपको सिर्फ ODL यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में ऑफर किया जाता है, यानी कि कोर्सपोंडेंस से, जिसे हम ओपन से भी कहते हैं, जिसके लिए आप यहाँ क्लिक here वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं IGNOU ने जुलाई 2024 सेशन का Admission स्टार्ट कर दिया है और Admission का लास्ट डेट है 30 जून 2024, लेकिन इसको एक्सटेंड किया जाएगा, यानी कि इस प्रोग्राम में आप Admission 30 जून तक ले सकते हैं जुलाई 2024 सेशन में। लेकिन इस प्रोग्राम में Admission लेने से पहले इस प्रोग्राम के बारे में आप सभी जानकारी प्राप्त कीजिए, जिसके लिए आप यहाँ प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप BAM इस तरीके से लिख करके सर्च करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा BAM Bachelor of Arts। यहाँ रीड मोर पर क्लिक करेंगे तो ये प्रोग्राम के बारे में आपको जानकारी दे दिया जाता है। यहाँ पर ये एक डिग्री प्रोग्राम है, ये आपको सिर्फ ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में ऑफर किया जाता है। इस प्रोग्राम को आप 3 साल में पूरा कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो आपका Admission है वो 6 साल तक वैलिड रहता है, यानी कि अगर आप बीच में पढ़ाई वगैरह छोड़ देते हैं, बाद में वहीं से कंटिन्यू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि आपका Admission 6 साल तक वैलिड रहता है, लेकिन मिनिमम आप इसको 3 साल में पूरा कर सकते हैं। ये प्रोग्राम आपको इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में दिया जाता है। जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहां पर आपसे पूछा जाएगा कि आपको प्रोग्राम इंग्लिश मीडियम से करना है या फिर हिंदी मीडियम से। और एलिजिबिलिटी आपको बताया गया है कि इस प्रोग्राम में Admission लेने के लिए आपका 12वीं क्लास कंप्लीट होना चाहिए, यानी कि आप बस 12वीं पास होने चाहिए, या फिर इसके बराबर का कोई कोर्स कर रखा है तो भी आपको Admission मिल जाएगा। और Admission Fees है पैंतालीस सौ रुपये पर ईयर, लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम Admission लेंगे तो तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस और दो सौ रुपये डेवलपमेंट फीस, यानी कि फर्स्ट टाइम आपको पाँच हजार रुपये का पेमेंट करना होगा। और इस प्रोग्राम में Admission लेने के लिए आपको कोई एंट्रेंस एग्जाम वगैरह देने की जरूरत नहीं होती है, बस आपको Admission का फॉर्म यहाँ से फिलअप करना होगा और आपका Admission हो जाएगा निर्धारित फीस सबमिट करने के बाद। अभी हम आगे बात करने वाले कि किस तरीके से यहाँ पर Admission का फॉर्म वगैरह फिलअप करना होगा, लेकिन उससे पहले हम ये बात करते हैं कि Admission लेने के लिए आपके पास क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट्स रहना चाहिए। तो सबसे पहले जो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रहता है इसको आपको स्कैन करके ऑनलाइन अपलोड करना होता है एडमिशन पोर्टल पर। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो आपका एक पासपोर्ट साइज का फोटो लगता है, सिग्नेचर जो कि आपको व्हाइट पेज पर ब्लैक पेन से करना होता है, साथ ही में एज प्रूफ के तौर पर आपको आधार कार्ड अपलोड करना होगा। और अगर आप SC, ST या फिर OBC category के अंतर्गत आते हैं और आपके पास इसका सर्टिफिकेट है तो ये भी लगेगा, और नहीं है तो जनरल कैटेगरी से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और अगर आप SC या फिर ST select करते हैं और अगर आप फीस में छूट प्राप्त करना चाहते हैं तो ऐसे में आपके जो पेरेंट्स है उनका इनकम सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। इसके बारे में अभी हम आगे डिटेल में बात करने वाले हैं। ये है तो ही आपको देना है, नहीं है तो फिर आपको देने की जरूरत नहीं है, फिर आपको जनरल कैटेगरी से फॉर्म को फिलअप करना होगा। इसके अलावा अगर आप BPL के अंतर्गत आते हैं और इसका सर्टिफिकेट है तो ये भी आपको देना होगा, नहीं है तो कोई बात नहीं। और साथ ही में इस प्रोग्राम में Admission लेने के लिए आपके पास जो है 10वीं क्लास का और 12वीं क्लास का मार्कशीट होना चाहिए। जो आपको स्कूल से ओरिजिनल मार्कशीट मिलता है वही होना चाहिए। अगर स्कूल वाला नहीं है तो डिजी लॉकर से जो आप डाउनलोड करते हैं अगर वो है तो उससे भी Admission मिल जाएगा। लेकिन जो ऑनलाइन आपका रिजल्ट आता है वेबसाइट पर उससे आपका Admission नहीं होगा। उससे फॉर्म को फिलअप करते हैं तो फिर आपको दोबारा से डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए कहा जाएगा और ओरिजिनल मार्कशीट मांगा जाएगा। तो बस यही डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। और अब हम बात करते हैं Admission Process के बारे में। तो IGNOU में Admission आपको इस वाली वेबसाइट से लेना होता है ऑनलाइन। आपका जो पूरा काम है वो ऑनलाइन ही होता है। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, जिसके लिए click here for new registration यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। और यहाँ पर आपको अपना बेसिक सा डिटेल्स फिलअप करने के बाद रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, फिर आपको यूजर नेम पासवर्ड मिल जाएगा। यूजर नेम पासवर्ड यहाँ पर डालने के बाद आप अपने अकाउंट में लॉगिन करेंगे तो उसके बाद फिर आपको Admission का पूरा फॉर्म फिलअप करना होगा। Admission का फॉर्म किस तरीके से फिलअप कर सकते हैं तो इस वीडियो को आप देख सकते हैं। इसमें मैंने रजिस्ट्रेशन से लेकर के आईडी कार्ड डाउनलोड करने तक का पूरा प्रोसेस अच्छे से बता रखा है कि किस तरीके से आपको डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करना होता है, किस तरीके से पेमेंट करना होता है। तो इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, इसको आप देख सकते हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं कि जब आप यहाँ पर Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो यहाँ पर आपसे Subject Selection करने के लिए भी कहा जाएगा। तो सब्जेक्ट आपको किस तरीके से सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर मैं अकाउंट में लॉगिन कर लेता हूँ। तो एडमिशन पोर्टल पर यहाँ पर प्रोग्राम का जो ऑप्शन दिया जाता है, यहाँ पर आपको कोर्स सेलेक्ट करना होता है कि आपको कौन से कोर्स में या फिर कौन से प्रोग्राम में Admission लेना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको बैचलर डिग्री सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको ODL मिलेगा और यहाँ पर इस लिस्ट में आप सर्च करेंगे तो कहीं ना कहीं पर आपको ये देखिए BAM Bachelor of Arts मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये पहले से ही फिलअप होके आ रहा है, क्योंकि अभी मैंने देखा था कि किस तरीके से क्या करना होता है। तो यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट आपको किस तरीके से सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपसे तीन कंपलसरी सब्जेक्ट पूछे जाते हैं कि कंपलसरी में आप कौन कौन से सब्जेक्ट रखना चाहते हैं। तो यहाँ पर आपको पांच ग्रुप दिए गए हैं, किसी तीन ग्रुप में से आपको एक एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना होगा। तो ये आपको कैसे सेलेक्ट करना है इसको आप समझिए। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि आपको इंग्लिश को कंपलसरी रखना है तो आपको इंग्लिश सेलेक्ट करना होगा। जैसा कि यहाँ पर आपको बताया गया है ग्रुप वन में से एक ही सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर ये जो चार सब्जेक्ट दिया गया है चार में से आपको एक ही करना होगा। और जैसे कि यहाँ पर ये ग्रुप टू हो गया तो ग्रुप टू में से मुझे कोई भी सब्जेक्ट नहीं चाहिए। ग्रुप थ्री में से मैं यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस सेलेक्ट कर लेता हूँ। ग्रुप फोर में से भी मुझे कोई सब्जेक्ट नहीं चाहिए। ग्रुप फाइव में से यहाँ पर मैं हिस्ट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यही रहेगा मेरा, यानी कि आप अगर इस तरीके से सेलेक्ट करते हैं जो भी सब्जेक्ट, तो यही आपका कंपलसरी सब्जेक्ट रहेगा। और बाकी का डिटेल्स को फिलअप करने के बाद जब आप आगे जाएंगे किस तरीके से ये सब चीजें फिलअप करना है तो उसके लिए आप ये वीडियो देख लेना। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि सब्जेक्ट आपको कैसे सेलेक्ट करना होगा। तो फिर यहाँ पर एक कोर्स का भी ऑप्शन आपको दिया जाएगा और यहाँ पर भी आपसे सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन दिए जाएंगे सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के लिए। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको कई सब्जेक्ट मिलेंगे, तो इसमें से आप कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हैं जो आपको आसान लगता है या फिर जो आप पढ़ना चाहते हैं। ऑप्शन में जो भी दिए जाते हैं यहाँ पर आप इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये कर लिया है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करके आप आगे जा सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो सेमेस्टर वन भी दिया गया है और सेमेस्टर टू भी दिया गया है। तो जब आप एडमिशन ले लेंगे इस प्रोग्राम में तो आपके फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम एक साथ ही होगा और असाइनमेंट भी आपको एक साथ ही सबमिट करना होगा। जैसे कि ये जो प्रोग्राम है B A M bachelor of arts, अगर इस प्रोग्राम में अभी आप जुलाई 2024 सेशन में एडमिशन लेते हैं तो आपका जो एग्जाम है वो जून 2025 में होगा और इसके लिए आपको असाइनमेंट जो है फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का मार्च 2025 में सबमिट करना होगा और दोनों ही सेमेस्टर का एग्जाम जून 2025 में देना होगा। और इसके अलावा अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं और आपके पास इसका सर्टिफिकेट है और आप BAM प्रोग्राम में या फिर बीकॉम एफ या फिर बीएससी एम प्रोग्राम में, ये जो तीन प्रोग्राम दिए गए हैं इनमें एडमिशन लेते हैं तो यहाँ पर ये जो आपका प्रोग्राम फीस बताया गया है पैंतालीस सौ रुपये, ये आपका नहीं लगेगा। सिर्फ तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस और दो सौ रुपये डेवलपमेंट फीस लगेगा। जो प्रोग्राम फीस है वो आपका माफ कर दिया जाएगा। लेकिन इसके लिए जो आपके पेरेंट्स है उनकी जो सालाना इनकम है वो ढाई लाख रुपए से कम होनी चाहिए और इसके लिए आपको इनकम सर्टिफिकेट वेबसाइट पर अपलोड करना होगा और जो कास्ट सर्टिफिकेट है एससी या फिर एसटी का ये अपलोड करना होगा और साथ ही में आधार कार्ड अपलोड करना होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और अगर आपको अपडेट और जल्दी चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में विस्तार पूर्वक बता सकते हैं।